तो वेल Dear Students, फिर से मैं ajaz laddan आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ प्रश्न को समझते हैं। सिंपल सा एक प्रश्न है तो काफ़ी सिंपल सा एक प्रश्न, लेकिन आपको एक वर्ड को यहाँ पे समझना है कि वर्षाधीन क्या होता है। तो सबसे पहले आइए क्वेश्चन को समझते हैं। यहाँ पे है कि भारत में उपजाए जाने वाले, यानी भारत में उपजाए जाने वाले, पैदावार करने वाले वर्षाधीन फसलों के नाम लिखें। यानी हमें ऐसे फसलों के नाम लिखना है जो वर्षाधीन हो। वर्षाधीन का मतलब वर्षा के जो अधीन हो, बारिश के जो अधीन हो, यानी जो फसल वर्षा पर बारिश पर निर्भर हो, वर्षा पर बारिश पर आश्रित हो, तो ऐसे फसलों को वर्षाधीन फसल बोलेंगे। तो आइए उत्तर में यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ उत्तर में है कि भारत में उपजाए जाने वाले वर्षाधीन फसलों में धान, क्या है धान, और इसको कोई चावल भी बोलते हैं। चावल धान से ही चावल निकलता है, तो आप धान बोलिए या चावल बोलिए, एक ही बात है। उसके बाद है ज्वार, बाजरा, मक्का आदि प्रमुख हैं। यानी ये जो नाम लिए यहाँ से यहाँ तक, ये सभी वर्षाधीन फसल हैं जो वर्षा पर निर्भर हैं, वर्षा पर बारिश पर आश्रित हैं। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। इस तरह के और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। यदि आपको Playlist में जाना नहीं होता है तो YouTube में ही सर्च करें कि Playlist में कैसे जाएं किसी की भी चैनल में, तो आपको वो बता देगा।